अन्योन्य प्रेरण का मतलब होता है mutual induction. एक जनरेटर और रह गया। mutual induction, अन्योन्य प्रेरण। अन्योन्य प्रेरण क्या होता है? जब एक कुंडली जैसे ऐसे रखी हुई है, ये ये कुंडली ऐसे रखी हुई है, इसके अंदर क्या बहने लग जाए? धारा। और इसके पास में कोई दूसरी कुंडली हो तो उसमें भी क्या प्रवाहित होने लग जाएगी? धारा। इसके पास में एक कुंडली और होगी ऐसी, इसको कहते हैं अन्योन्य प्रेरण। एक कुंडली में धारा बहेगी, दूसरे के अंदर क्या उत्पन्न होगा? दूसरे में क्या बहेगा? फ्लक्स। और उस फ्लक्स के कारण इसमें प्रेरित विद्युत धारा उत्पन्न हो जाएगी, जिसके कारण प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाएगा। समझ में आ रही बात? यहीं से अपने को कुछ रिलेशंस मिलेंगे। पहली वाली कुंडली, दूसरी वाली कुंडली, इसका नाम है एक नंबर, ये है दो नंबर। एक में धारा बहेगी, उस धारा को बोलेंगे I one, समझ में आया? और दूसरे वाले के अंदर से फ्लक्स गुजरेगा, नहीं गुजरेगा। तो एक बार के लिए जैसे ध्यान से देखो, इसमें धारा बहेगी, क्लियर है? तो धारा बहेगी तो इसके अंदर ये क्या करेगी, मतलब इसमें धारा क्या करेगी, ध्यान से देखो। अगर मैं मान लेता हूं कि ये धारा ऐसे आती है और ये इसमें ऐसे जाने के बाद ऐसे घूम घूम के ऐसे चक्कर लगा लगा कर आ रही, मेरे को एक बात बताओ, ये कौन सा सिरा बना? ये तार ऐसे आकर के पीछे की तरफ घूमने लग गया, एस बना के एन। ये वायर ऐसे जा रहा है, फिर पीछे घूम रहा है और ऐसे चक्कर लगाता हुआ आ रहा है, और फिर लास्ट वाले चक्कर के बाद में क्या बनेगा? ये नॉर्थ बनेगा, ये साउथ बनेगा, ध्यान रखना। तो आप क्या करोगे, देखो इसके अंदर ये वाला सिरा देखो, धारा ऐसे आ रही है, फिर घूम करके ऐसे चली गई, ऐसे चली गई, तो ऐसे चली गई तो क्या बनाओगे इसमें? नॉर्थ, नॉर्थ ही फिट हो रहा है इसमें। तो ये वाला सिरा अगर नॉर्थ बन रहा है, ये क्या बन रहा है? साउथ। आप एक काम करो, इसके अंदर मैं इसको धारा की दिशा को चेंज कर देता हूँ। मैं क्या कर देता हूँ उसमें इसको बदल देता हूँ। मैं इसको बदल क्यों देता हूँ? ताकि मैं इस वाले सिरे को नॉर्थ बनाना चाह रहा हूँ। ये क्या कर देता हूं मैं, ये तो अच्छा ये नेगेटिव, ये नेगेटिव कर देते हैं और इसको क्या कर देते हैं? पॉजिटिव।
ठीक है, और ये कुंजी, ये कौन लगा रखी है हमने? कुंजी। कुंजी को लगाने के तुरंत बाद, कुंजी को हटाने के तुरंत बाद, दो सिचुएशन है। ये धारा बह रही है ऐसे, तो इसमें से जैसे फ्लक्स निकलेगा ऐसे, तो इसका फ्लक्स इसमें से गुजरेगा, इसमें से गुजरेगा तो इसमें धारा प्रवाहित होने लगेगी। तो उस फ्लक्स को क्या कहेंगे? वो दूसरे वाले का फ्लक्स होता है। किसका फ्लक्स होता है? दूसरे वाले का। और वो समानुपाती होता है पहले वाले की धारा के, I one के। पहले वाली में धारा कितनी बह रही है? I one के। समझ में आ रहा है ये कुछ? समानुपाती होता है किसके? I one के। ये अभी आएगा आगे। समानुपाती का चिन्ह हटेगा, फाई टू बराबर आ जाएगा M two one I one. M two one को कहते हैं कुंडली नंबर दो का एक के सापेक्ष अन्योन्य प्रेरण गुणांक, अन्योन्य प्रेरण गुणांक। और ये घटना क्या कहलाती है? जब एक कुंडली के अंदर जो पास में कोई कुंडली रखी हुई है, उस एक कुंडली में जब धारा में परिवर्तन होता है तो उसके पास में रखी हुई दूसरी कुंडली के फ्लक्स में परिवर्तन होता है, जिसके कारण पास में रखी हुई दूसरी कुंडली के अंदर प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। यह घटना कहलाती है अन्योन्य प्रेरण। सिंपल सी बात है। उसके बाद हम दूसरा लिखेंगे अन्योन्य प्रेरण गुणांक। अन्योन्य प्रेरण गुणांक में ये समीकरण लिखेंगे। दूसरी कुंडली के अंदर प्रवाहित होने वाला फ्लक्स जो समानुपाती होता है पहली कुंडली में बहने वाली धारा के। पहली कुंडली में जितनी ज्यादा धारा बहाओगे उतना ज्यादा चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा, और जितना ज्यादा चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा उतनी ज्यादा फ्लक्स रेखाएं गुजरेंगी। तो फ्लक्स का मान दूसरी कुंडली में फ्लक्स का मान समानुपाती होता है प्राथमिक कुंडली में धारा के मान के। और जब इनका समानुपाती का चिन्ह हटेगा तो ये आ जाएगा एक नियतांक, और इस नियतांक को ही कहते हैं अन्योन्य प्रेरण गुणांक। ये आगे की डेफिनेशन। ये पहली घटना हो गई। तो पहला आपको समझ में आया अन्योन्य प्रेरण कहते किसको है? जब किसी एक कुंडली के अंदर धारा को परिवर्तित किया जाता है तो उसके कारण पास में रखी हुई कुंडली के अंदर फ्लक्स में परिवर्तन के कारण उसमें प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है, जिसके कारण प्रेरित धारा प्रवाहित होने लगती है। यह घटना अन्योन्य प्रेरण कहलाती है। कुछ समझ में आया? और अन्योन्य प्रेरण की घटना दो कंडीशनों में हो सकती है। अब आप ध्यान से देखो, इसके अंदर धारा दो सिचुएशन होंगी। कौन सी सिचुएशन होंगी? दो सिचुएशन होंगी। पहली सिचुएशन होगी कुंजी को दबाने के तुरंत बाद। यहां लिख रहा हूं कुछ किसको दबाने के बाद? कुंजी लगाने के तुरंत बाद। ऐसे मान लो कुंजी लगाने के बाद, लगाने का बाद मतलब ये पहले खाली थी, आपने इसमें क्या लगा दिया? कुंजी। कुंजी लगाते ही कनेक्शन ऐड हो गया, कनेक्शन बनते ही इसमें से इधर से धारा बहने लगी। अब मैंने आपको पहले ही बताया था धारा कभी भी मैक्सिमम पे नहीं जाएगी, एकदम से जीरो से बढ़ेगी, धीरे धीरे बढ़ेगी। तो बताओ धारा बढ़ रही है क्या हो रही है? बढ़ रही है। बढ़ रही है तो ये फ्लक्स बढ़ रहा है घट रहा है? बढ़ रहा है। तो फ्लक्स बढ़ रहा है तो ये वाला सिरा मेरे को क्या बनाना पड़ेगा?
नॉर्थ। कुछ समझ में आ रहा है? ये वाला सिरा मेरे को नॉर्थ बनाना पड़ेगा। और इसमें भी वही सिचुएशन है, ऐसे आती है ये और फिर ऐसे चली जाती है। ये coil ऐसे आती है और ऐसे आकर ऐसे घूम जाती है, और इसको मुझे नॉर्थ बनाना है। नॉर्थ बनाना है तो current कैसे रखूंगा मैं इसमें? current कैसा रखूंगा? Anti clockwise. समझ में आ रहा है? एंटी क्लॉकवाइज current का मतलब current आएगा ऐसा, तो ये तो बाहर निकल रहा होगा इसमें से, तो फिर ये current इधर आएगा। समझ में आई बात? ये कौन सी धारा है? प्रेरित धारा। और ये धारा ऐसे बह रही होगी, इसमें ऐसे जा रही होगी। कुछ समझ में आया? ये पहली सिचुएशन के अंदर कुंजी को लगाने के बाद, अब कुंजी के अंदर लगा दिया इसको, तुरंत धारा हो गई मैक्सिमम, धारा हो गई मैक्सिमम। अब मैक्सिमम होते ही धारा में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा तो फ्लक्स में परिवर्तन नहीं हो रहा, फ्लक्स में परिवर्तन नहीं हो रहा तो कोई प्रेरित धारा उत्पन्न नहीं हो रही। कुछ समझ में आ रहा है? और जब आप पूरी धारा हो जाएगी, कितनी कंप्लीट धारा हो जाएगी, ये हटा देते हैं, ये आगे लिखेंगे, ये भी हम कहां लिखेंगे आगे। अब दूसरा डायग्राम है आगे वाली स्लाइड में बना रहा हूं। कुंजी को हटाने के तुरंत बाद, किसको हटाने के बाद? कुंजी को हटाने के बाद, कुंजी हटाने के बाद अब सर्किट में पहले से ही कितनी धारा बह रही है? मैक्सिमम। सर्किट में पहले से ही मैक्सिमम धारा बह रही है और ये ऐसे पीछे की तरफ घूम के ऐसे जा रहा है और ये ऐसे जा रहा है कुछ, और आपने इधर लगाया था माइनस, इधर लगाया था प्लस, और ये कुंजी को अब हटा दिया है। हटाते ही अब इसमें से current डाउन होने लगेगा, एकदम से तो जीरो होगा नहीं, धीरे धीरे कम होगा, लेकिन बह किधर आया अभी भी ऊपर की ओर। अरे नहीं आया समझ में? अरे ये कुंजी को तुरंत हटा दिया, बैक पहले किधर बह रहा था? प्लस से माइनस की ओर ऐसे बह रहा था। अब बह रहा है 16 एम्पियर बह रहा है, 20 बह रहा है, कांस्टेंट बह रहा है लगातार, 20 है मान लीजिए। मैंने स्विच ऑफ किया, ऑफ करते ही ये current जीरो होने, जीरो की तरफ बढ़ने लगेगा, लेकिन तुरंत नहीं होगा, धीरे धीरे होगा। तो current कम हो रहा है कि बढ़ रहा है? कम हो रहा है, लेकिन दिशा चेंज थोड़ी हो रही है, बह तो उसी, उसी दिशा में रहा है, इसी दिशा में बह रहा है, लेकिन पहले 16 था, अब 8 हो गया, 5 हो जाएगा, 3 हो जाएगा, 2 हो जाएगा, ऐसे कम हो रहा है। धारा कम हो रही है, इससे निकलने वाली बल रेखाओं की संख्या कम हो रही है, कम हो रही है, कम हो रही है। तो अभी जो पहले वाले में धारा की दिशा किधर आई थी?
किधर आई थी ये? Anti clockwise. Anti clockwise का मतलब देखो ये डायरेक्शन देखो, इसमें धारा आई थी नीचे की तरफ, प्रेरित धारा, समझ में आ रहा है? तो अब ये दूसरे वाले में क्या करोगे आप, इसकी धारा को दिशा को देखो, ये फ्लक्स तो पहले बढ़ने के कारण धारा उत्पन्न हो रही थी, अब घटने के कारण हो रही है। घटने के कारण हो गई तो ये वाला अपने को एस बनाना पड़ेगा, ताकि ये सामने से आने वाली बल रेखाओं को अपनी ओर खींचकर अपने फ्लक्स को बढ़ाए। समझ में आ रहा है? तो जब इसके फ्लक्स को बढ़ाना पड़ेगा तो ये एस बनाना पड़ेगा, एस बनाना पड़ेगा तो ये नीचे नहीं ऊपर आएगा। समझ में आया कुछ? तो बस इतना सा चेंजेस करना है। अब करना क्या है, मैं चेंज कर रहा हूं, देखो ध्यान से, इसको आप इस तरह से बनाएंगे, डायग्राम में थोड़ा सा चेंजेस करेंगे, ये नीचे की तरफ ना लाकर किधर ले जाएंगे, और ये गैल्वेनोमीटर वही धारा अब किधर नहीं आएगी, नीचे की ओर किधर जाएगी, कुछ समझ में आ रहा है? ये इस तरह से है ना, ये धारा ऐसे जाएगी, इधर बहने के ऐसे आ जाएगी। ये कब का डायग्राम, और ये चुंबकीय क्षेत्र रेखा है अभी भी ऐसे निकल रही है, ये सोर्स तो अभी भी आया नहीं है, ये क्या है ऐसे, ये ध्यान रखना है। और ये डायग्राम कब बनाएंगे, कुंजी हटाने के बाद। दो डायग्राम कुंजी लगाने के बाद, कुंजी हटाने के बाद। ये हो गया कौन से किसके डायग्राम, अन्योन्य प्रेरण के डायग्राम। ये कुंजी नंबर एक, ये कुंडली नंबर एक, कुंडली नंबर दो, बस ये आपका कौन कंप्लीट हो गया, अन्योन्य प्रेरण। उसके बाद हम आगे पढ़ेंगे, पहले इसको कंप्लीट कर लिख लो अन्योन्य प्रेरण गुणांक, अन्योन्य प्रेरण गुणांक। अब सिंपल सी बात है, जो अभी हमने कुंडलियां ली थी ना, नंबर लिखे थे वहां, एक नंबर, दो नंबर, एक नंबर, दो नंबर। एक नंबर में धारा को परिवर्तित करने से दो नंबर का फ्लक्स बदलता है, तो दो नंबर का फ्लक्स कैसे, किसके समानुपाती होगा, एक नंबर की धारा के। एक नंबर में जितनी ज्यादा धारा बहेगी, दो नंबर में उतना ज्यादा फ्लक्स गुजरेगा। बोलो हाँ कि ना? तो होता क्या है, सबसे बड़ी बात यही है कि आप फाई टू जो होता है वो समानुपाती होता है I one. और एक बात बताओ कि प्रेरित विद्युत वाहक बल किसमें उत्पन्न हो रहा है, एक नंबर का दो नंबर? दो नंबर। तो ये जो अन्योन्य प्रेरण गुणांक होगा ना, जो यहां से निकल रहा है, ये भी दो नंबर का होगा। किसका होगा? दो नंबर का। तो ये आ जाएगा, देखो फाई टू बराबर होगा एम, कैपिटल एम से डिनोट करते हैं, समानुपाती का चिन्ह हटाएंगे, एम टू वन दो नंबर coil का एक नंबर के सापेक्ष या साथ अन्योन्य प्रेरण गुणांक, और ये आ जाएगा I one. यहां जो एम टू वन होता है वही कौन सा गुणांक कहलाता है, अन्योन्य प्रेरण गुणांक। अच्छा, इसका उल्टा लिखना चाहो तो इसका उल्टा लिखना चाहो तो देखो फाई वन में समानुपाती होगा, एक नंबर का फ्लक्स समानुपाती होगा दो नंबर की धारा के। नहीं आ रही है समझ में? तो फाई वन की वैल्यू प्रोपोर्शनल का साइन हटा दोगे, फ्लक्स कौन से वाले का बदल रहा है? अब कॉपी कर रहे हैं, अब समझ नहीं रहे, अब इसको समझ तो लो, कोई बात नहीं, आराम से समझो ना। फाई वन बराबर हो जाएगा, यहां देखो अब आ जाएगा एम वन टू, एक नंबर coil का दो नंबर coil के सापेक्ष अन्योन्य प्रेरण गुणांक, coefficient ऑफ mutual induction, अंग्रेजी थोड़ी थोड़ी आती है, आप भी जान लीजिए। coefficient ऑफ या फैक्टर, फैक्टर बोल देते हैं बात। कुल मिलाकर वन बाई टू क्या हो जाए, वन बाई टू नहीं एम वन टू, और ये आ जाएगा किसके बराबर। तो अगर ये निकालना होता है ऐसे कर देना, दूसरे का निकालना होता है ऐसे कर देना। कुछ समझ में आ रहा है? बस इतना सा ध्यान रखना है, रिलेशन में थोड़े से चेंजेस है। ये हो गया अपना कौन सा अन्योन्य प्रेरण गुणांक। प्रश्न क्या है अन्योन्य प्रेरण गुणांक, देखो याद करो, L बराबर L कौन होता था, फाई बराबर एल आई, याद है? सेम है भाई, ये भी फाई है, ये भी आई है, ये M है, M का मात्रक बराबर L का मात्रक, Henry is equals to Henry. नहीं आया समझ? तो ये हेनरी, तो बोला तू भी हेनरी, तो ये भी हेनरी, तो ए स्टार लगाकर क्या लगाकर, स्टार लगा, एम का मात्रक ऐसा ही, वेरी गुड, ऐसा ही मात्रक, एम का एसआई मात्रक होता है एच, एच का मतलब होता है हेनरी, ठीक है, ये इसका मात्रक हो रहा है। विमाएं मैंने कल लिखवाई थी, कॉपी पेस्ट करनी है, ठीक है। ये आपका एक नेक्स्ट छोटा सा टॉपिक हो गया, इसको आप कंप्लीट करेंगे फटाफट। नेक्स्ट टॉपिक का नाम लिखो, नेक्स्ट टॉपिक का नाम लिखो समाक्षीय, दो समाक्षीय परिनालिकाओं, परिनालिकाओं का अन्योन्य प्रेरण गुणांक, अन्योन्य प्रेरण गुणांक। अब एक तो ध्यान से देख लो, ये कोई परिनालिका है रे, इस परिनालिका को किसी दूसरी परिनालिका के अंदर रखा गया है। नहीं आया समझ में?
मेरे से सही तुम बनाओ, नहीं बनाना आता है तो इसी को सही मानो। माना ये सही है, माना ये सही है। अंदर की कुंडली, हाँ स्टेप, वेरी गुड स्टेप बताएंगे आपको, मतलब यही काम है अपने को करना। क्या है रहा है, ये बनाओ, ऐसे बनाओ, फटाफट बनाओ इसको, जल्दी जल्दी ये बनाओ बस ऐसे, अंदर से ऐसे काट दो थोड़ा थोड़ा इनको बस। हाँ इसके ऊपर एक और बनेगा, और इधर से इसके दो तार निकाल देंगे इसको काट के, और क्या है, कोई बात नहीं, तुम भी काट लो अब। और ये ज्यादा बड़ा मत बनाना इसको, ये एक बना दिया अंदर वाला, अब दूसरी परिनालिका बना रहा हूं मैं इसके ऊपर। समाक्षीय कैसे कह रहे हैं इनको, दोनों का अक्ष क्या है, समान है, एक ही अक्ष है दोनों। दो तार इसके भी जुड़ेंगे, दो परिनालिकाएं हो गई, बाहर वाली का नंबर दो, अंदर वाली नंबर एक। समझ में आ रहा है? एन वन परिनालिका एक में, हाँ ये लिखो बस ऐसे कैसे, परिनालिका एक में एकांक लंबाई में फेरों की संख्या।
परिनालिका एक में एकांक लंबाई में फेरों की संख्या। एन टू, परिनालिका दो में एकांक लंबाई में फेरों की संख्या। समझ में आ रहा है कुछ? परिनालिका एक में प्रवाहित धारा, परिनालिका एक में प्रवाहित धारा। फाइव बी डैश, अरे बाद में बनाना, इधर देखो, छोड़ो, इधर देखो, बाद में बनाना, अभी बीच में लग गए तुम, छोड़ो छोड़ो तुम। परिनालिका एक में धारा बहेगी तो एक में धारा बहने के कारण दूसरे के अंदर से क्या गुजरेगा? फ्लक्स। अब किधर भी मान लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, इसको एन बना दो चाहे इसको क्या बना दो, एस। अगर ये एन है तो बल रेखा ऐसे निकल निकल रहे ऐसे जा रही होंगी। समझ में आ रहा है? क्लियर हो रही बात? तो अब अंदर वाले में भी जा रही होंगी और बाहर वाले में भी जा रही होंगी। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? तो हम पहले क्या कर रहे हैं, बाहर वाले का क्या निकालने की कोशिश कर रहे हैं, फ्लक्स निकालने की कोशिश। तो मैं क्या लिख रहा हूं, कुंडली दो के, कुंडली नहीं परिनालिका, क्या लिखूंगा मैं, परिनालिका दो के एक फेरे से गुजरने वाला फ्लक्स। याद है मैंने ये मानना था। तो क्या लिखेंगे इसको, ध्यान से देखो, कुंडली परिनालिका, परिनालिका दो के एक फेरे से, एक फेरे से गुजरने वाला या संबद्ध एक ही बात है, यहां लिखेंगे गुजरने वाला फ्लक्स। समझ में आया कुछ? अब अगर मेरे पास में ये आ गया तो फ्लक्स तो तब निकलेगा ना जब अपने को चुंबकीय क्षेत्र पता हो और अपने को क्या पता हो, क्षेत्रफल पता हो। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? नहीं आया समझ में? अब मेरे को क्या करना है, पहली वाली कुंडली का क्षेत्र त्रिज्या ले लूंगा आर वन पर परिनालिका, और बड़ी वाली की त्रिज्या ले लेंगे आर। तो समझ में आया? अब क्या करेंगे, ध्यान से देखो, मैं इसके अंदर इसको ऊपर की तरफ खिसका रहा हूं और अपने को छोटी छोटी चीजें इसके नीचे लिखनी है। अब अब फाइव बी डैश की वैल्यू बताएंगे आप सबसे पहले। फाइव बी डैश तो होता है बोलो बी। अब ये कौन सी कुंडली के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र है, कौन सी परिनालिका के कारण? दो में से फ्लक्स कब गुजरेगा? ये फाइव बी टू है, ध्यान रखना, या टू कर देता हूं। परिनालिका दो के एक फेरे से गुजरने वाला फ्लक्स। तो परिनालिका दो के अंदर फ्लक्स कब गुजरेगा? जब एक में क्या उत्पन्न होगा, एक में धारा बहेगी, एक में धारा बहने से एक अपना क्या उत्पन्न करेगी? चुंबकीय क्षेत्र। और उस चुंबकीय क्षेत्र के अंदर क्षेत्रफल किसका होगा? लेकिन दो का, जिसका जिसमें से फ्लक्स चेक करना होता है उसका क्षेत्रफल लेते हैं। समझ में आया? तो ये होगा क्या? ये होगा फाइव डी बाई, मैं यहां एक लाइन और लिख रहा हूं, बी वन कौन है? परिनालिका, कौन सी परिनालिका? तो यहां लिखेंगे परिनालिका, यहां लिखेंगे परिनालिका एक के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र। अरे नहीं आया समझ में? अब एक का जो चुंबकीय क्षेत्र होगा ना वही तो दो में से गुजरेगा, और दो में से गुजरने से दो में फ्लक्स आएगा। तो दो का फ्लक्स एक के चुंबकीय क्षेत्र के कारण, बोलो हाँ करना नहीं आ रही है समझ में? Multiply by area, theta already zero degree, मैं यहां लिख दूंगा थीटा कितना चल रहा है, जीरो डिग्री। थीटा कौन है? एरिया और उसके बी के बीच में angle. तो यहां लिखेंगे बी इंटू एरिया, एरिया लिखेंगे पाई are to square. दो का ले रहे हैं, नहीं आया समझ में? ये तो फाइव वन। अब इसको देखो डिटेल में लिखेंगे ऐसे, फाइव बी टू डैश बराबर बी वन की वैल्यू बताओ मेरे को। चलो मैं यहाँ बी वन लिख देता हूं पहले। बी वन क्या होता है? परिनालिका के अंदर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र बी वन, बी बराबर आता है म्यू नोट एन आई। तो यहां लिखूंगा, चूंकि हम जानते हैं बी वन की वैल्यू आ जाएगी mu naught N one I one. बोलो कितनी धारा मानी थी? I one. ये मैं पुट करूंगा उसमें, ठीक है। तो मेरे पास में आ जाएगा फाइव बी टू डैश बराबर mu naught N one I one pi R two का स्क्वायर। कुछ समझ में आया ये? अब मैं ये तो हो गया कितने फेरे से गुजरने वाला, एक फेरे से, और सभी फेरों से गुजरने वाला फ्लक्स, तो वो कौन है? फाई। या फाई कौन है? सभी फेरों से गुजरने वाला फ्लक्स।
हाँ, फाई बी टू सभी फेरे किसके, दो के, ठीक है, सभी फेरों से गुजरने वाला फ्लक्स। समझ में आया? तो फाई बी टू की वैल्यू क्या आएगी? फाई बी टू की वैल्यू आएगी द्वितीयक परिनालिका में कुल फेरों की संख्या। बताओ, अब वहां एकांक लंबाई में फेरों की संख्या तो ले रखी है आपने, लेकिन आप क्या करोगे एकांक लंबाई में, अब मैं मान लेता हूं परिनालिका की लंबाई कितनी मान लेता हूं एल, वही डायग्राम में लिख दो ये सब, ये है स्मॉल एल, दोनों की सेम परिनालिका की लंबाई। अब मेरे को इसको कन्वर्ट करना है किसके अंदर, ध्यान रखो, कंप्लीट लंबाई में फेरों की संख्या कितनी होगी भाई बताओ। हाँ तो यहां लिखेंगे, देखो ध्यान से देखो, एन टू इंटू एल, एकांक लंबाई में दूसरी कुंडली के एकांक लंबाई में फेरों की संख्या एन टू और कुल लंबाई एल, तो एन टू इंटू एल। समझ में आया? और यहां लिखोगे अब आगे, ये तो होगी कुल फेरों की संख्या गुणा में ये लिखोगे फाई बी टू डैश। नहीं आया समझ में? अब मैं इसको आगे कर दूंगा एन टू इंटू एल और फाई बी टू डैश लिखूंगा मैं अब। तो यहां लिखोगे mu naught N one I one pi R two square. समझ में आया? अब ध्यान से देखो एन वन एन टू हो जाएगा, एन वन गुणा N two mu naught L pi one pi R square. समझ में आया? ये कोई गड़बड़ तो नहीं हो गई? इतना ध्यान रखना, फाई बराबर आया B dot D S mu naught N one, ध्यान रखना ये एन वन आएगा, प्रथम कुंडली का चुंबकीय क्षेत्र एन वन I one और ये पाई टू दूसरे में से गुजर रहा है तो are to square. और यहां लिखोगे फाई टू सभी फेरे किसके, दो के से गुजरने वाला फ्लक्स, तो फाई बी टू हो जाएगा टू के अंदर कुल फेरों की संख्या, तो एन टू इंटू एल और मल्टीप्लाई बाय उसके एक फेरे से गुजरने वाला फ्लक्स, तो ये हो जाएगा एन टू इंटू एल और mu naught N one I one pi R two square. समझ में आया? अब हम जानते हैं, हमें पता है, क्या पता है, हम जानते हैं निकालना किसका है, दूसरी का। हम जानते हैं फाई बी टू बराबर होता है M two one I one, दूसरी कुंडली में बहने वाला फ्लक्स दूसरी कुंडली का अन्योन्य प्रेरण गुणांक गुणा पहली कुंडली की धारा। तो यहां से आ जाएगा अपने पास एम टू वन बराबर आ जाएगा फाई बी टू बटे I one. मैं M B two phi B two की वैल्यू पुट करूंगा, N one N two N one N two mu naught L I one pi R two का स्क्वायर, डिवाइड करेंगे I one से, I one से I one cancel out, मेरे पास में वैल्यू आ जाएगी देखो एम टू वन की, एम टू वन की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास, एम टू वन बराबर आ जाएगा N one N two mu naught L pi R two का। ये कुंडली नंबर दो का आया, समझ में आया? कुंडली नंबर दो का आया। अब आप पहले इसको कॉपी करेंगे या फिर दूसरे का भी निकालें? दूसरे का देखो एम वन टू निकाल रहा हूं मैं, एम वन टू निकालने एक चीज जो चेंजेस होगा वो देखो आप, बस जो जरूरी है वो देखो। अब मैं किसका फ्लक्स निकाल रहा हूं, आ, किसका अन्योन्य प्रेरण गुणांक? अभी किसने का निकाला? दो का। अब निकालेंगे एक का। अब एक से निकालोगे तो जो अपने को करना है ये देखो हम हटा देंगे बाद में, लेकिन यहां देखो पहले किससे निकालेंगे, किसका निकालेंगे? एक का। हमने क्या निकाला अभी? एम टू वन। अब निकालना क्या है? अब एम वन टू तो जब आएगा ना जब आप फाइव वन निकालोगे, नहीं आया समझ में? हाँ, फाइव बी वन निकालोगे, फिर आप लिखोगे एम वन टू और आप लिखोगे आई टू। नहीं आया समझ में? ये निकालने के लिए आप क्या करोगे, देखो ये किसके चुंबकीय क्षेत्र में रहेगा, ये एक नंबर कुंडली में से फ्लक्स गुजरेगा, किसके कारण? दो के चुंबकीय क्षेत्र के कारण। समझ में आ रहा है? तो दो का चुंबकीय क्षेत्र आएगा दो की धारा के कारण, तो यहां कर दोगे, देखो यहां जो फ्लक्स में निकालोगे ना उसमें धारा, उसमें आई टू धारा आ जाएगी। समझ में आया? लेकिन मैं जो बताना चाह रहा हूं वो ध्यान से देखो। अरे इसके अंदर से, इसमें अंदर कौन सी रेखाएं बहेंगी? चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं, लेकिन पूरे में कुंडली है ही नहीं, अंदर कुंडली तो छोटी सी है। तो ये वाला जो इधर से लाइन गुजर गई ये इस फ्लक्स में थोड़ी ऐड हो जाएगी, नहीं होगी ना? समझ में आया? समझ में आ रही बात? तो वहां भी हम क्या लिखेंगे, अंदर जो हम लिखेंगे ना वो हम किसका लिखेंगे? आर वन का। किसका लिखेंगे? आर वन का। तो ये ध्यान रखना अपना। समझ में आ रहा है? अरे नहीं आई बात समझ में? उसमें भी कुंडली, उसमें भी किसके वजह से बहेगी?
दूसरे वाले के अंदर से इसमें से गुजरने वाला फ्लक्स निकालना है, तो इसमें से गुजरने वाला फ्लक्स जब निकालोगे तो इसमें किसका क्षेत्रफल आएगा अंदर, पाई आर वन का। इसको सेपरेट करेंगे, आप एक काम करो पहले इसको कॉपी करो, है ना, सेपरेट सेपरेट बाद में करेंगे उसको। इसमें क्या देखो, परिनालिका के बाहर कभी भी चुंबकीय क्षेत्र नहीं होता है, समझ में आ रही बात। इस वाली अंदर वाली परिनालिका के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र होगा वो बाहर की तरफ थोड़ी ना होगा, तो इसमें से गुजरने वाला फ्लक्स थोड़ी ना आएगा। अरे समझ में आ रही बात, किसमें से गुजरने वाला चुंबकीय फ्लक्स नहीं होगा। कुल मिलाकर देखो ये जो गुजरेगा ना, ये देखो फाइव बी टू जो होगा वो five one B one into किसका एरिया होगा, पाई आर वन होगा। क्योंकि देखो ये वाला जो एरिया है ना, इस वाले एरिया से कौन नहीं गुजरेगा, अंदर वाली परिनालिका के अंदर धारा बहने से जो बी वन जो होगा ना, वो बी वन की बाउंड्री केवल यहीं तक लिमिटेड है, इसके बाहर बी वन उपलब्ध नहीं होता है। तो जो फ्लक्स गुजरेगा वो बाहर वाले क्षेत्रफल में से नहीं गुजरेगा, केवल अंदर अंदर वाले से गुजरेगा, है ना। मिस्टेक हो गई। अब अपने को क्या करना है, यहाँ कुछ नहीं करना, सिंपल सी बात है। अंदर जो are to है ना, इसकी जगह क्या कर देना, तो मैं चेंजेस कर रहा हूं, आप भी चेंजेस कर लेंगे थोड़े से, और आपको करना कुछ नहीं है। मैं क्या कहने जा रहा हूं, देखो यहां क्या कर दो आर वन, समझ में आया। यहां are to की जगह क्या कर दो आर वन. अरे समझ में आया क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अंदर वाली परिनालिका के बाहर चुंबकीय क्षेत्र नहीं है, इतने सा है। अब देखो इसके अंदर दो लाइनें चेंज करनी है अपने को, और एक are to आपको नजर आ रहा है यहां पर, इसको क्या कर दो आर वन कर दो, और दूसरा आर वन टू, देखो ये are to यहां नजर आ रहा है, इसको भी क्या कर दो आर वन कर दो, और एक लास्ट के अंदर मिलेगा अपने को बस, है ना। ये सिंपल सी मिस्टेक है, जल्दबाजी के अंदर आपने ध्यान नहीं दिया कि परिनालिका में बाहर चुंबकीय क्षेत्र नहीं होता है, और अंदर वाली परिनालिका छोटी है, बाहर वाली परिनालिका बड़ी है, तो अंदर अंदर वाले स्पेस के अंदर से ही फ्लक्स गुजरेगा, बाकी का एरिया नहीं आएगा, ये ध्यान रखना। तुम्हें बताना चाहिए था ना भाई। चलो ये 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 अब ठीक है ना, अब कॉपी करो इसको फटाफट, जितना भी रह गया था ये।